क्या आप जानते हो कि गोबी से मंजूरेन बना के उसके फ्राइड राइस भी बना सकते हैं बहुत ही टेस्टी वाले अब ये भी मुझे सिखाना पड़ेगा आपको बस गरम गरम नमकीन पानी में आपने गोबी को नहलाना है ये हैं गोबी का पकोड़े तो आप बनाते हैं गोबी की फ्राइड राइस इस कड़ाई से सारा तेल निकाल देना और बस चुलूबर तेल बचाते अरी इसी तेल में तो आपने बनानी है बढ़ियावाली फ्राइड राइस अद्रक लसंड भरके डालके, साथ में थोड़ सी सबजिया, सौसेज और मसारे डालकर आप अच्छे से रोस्ट कर लेना, और फिर डालना अपने गोबी के पकोड़े और डाल देना बचे हुए चावल, और दोस्तों मजा ही आ जाएगा, खंड के मौसम में गोबी का टेस्ट ही कुछ और आता है, और चावल के साथ तो बहुत ही मज़ेता, तो एक बार मेरे कहने पे बना करते हो देखो